सो नेक्स्ट इस लेक्चर की सीरीज़ में आज हम चैप्टर नंबर थर्टीन स्टार्ट करेंगे फंक कैट ई कैट के लिए, जिसमें हम electric current, resistance, conductance, resistivity और उनकी dependence के बारे में डिटेल से देखेंगे। So current basically flow of charge है। जब तक चार्ज रेस्ट पे रहता है उसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में स्टडी करते हैं, लेकिन अगर वही चार्ज यूनिफॉर्म स्पीड से फ्लो करना शुरू कर दे तो वो हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट को जनरेट करता है और इसका सिंबल आई होता है। I is equal to Q over T, that is rate of flow of charges will generate the electric current. और इसका जो यूनिट है वो कूलम पर सेकंड होता है, जिसको हम अम्पेयर बोलते हैं। और हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट जो है ये एक स्केलर क्वांटिटी है। जबकि अगर किसी भी <clears throat> हमारे पास क्रॉस सेक्शनल एरिया में पर यूनिट टाइम अगर एक कूलम चार्ज फ्लो करे तो हम कहते हैं कि यहाँ पे एक अम्पेयर की करंट जो है वो जनरेट हो रही है। टिपिकली हमारे पास क्योंकि चार्जेस दो तरह के थे तो इसलिए हमने उनकी डायरेक्शन के हिसाब से बोला कि करंट जो हैं वो दो तरह की हैं। एक जो पुराने तरीके से हम लेते थे करंट को, that was conventional current. Conventional का वर्ड कन्वेंशन से निकला है, जिसका मतलब होता है जो चीज़ रवाज हो, रस्म हो, रवाज हो। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में क्योंकि हमने पढ़ रखा था कि हमारे पास जो चार्जेस हैं वो दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। सो <clears throat> हमेशा जो बाकी चीज़ों की तरह जो करंट भी है वो हाई पोटेंशियल से लो की तरफ जाएगी, मतलब पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। लेकिन मॉडर्न एरा में हमें पता है कि हमारे पास जो करंट फ्लो जो जनरेट होती है वो यूजुअली फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से होती है। सो, इसको हम इलेक्ट्रॉनिक करंट बोलते हैं, जिसमें जो हमारी करंट है हम उसकी डायरेक्शन नेगेटिव टू पॉजिटिव लेते हैं, मतलब लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ लेते हैं। सो, इन दोनों टाइप ऑफ करंट में जस्ट डायरेक्शन ऑफ फ्लो का फ़र्क है, बाकी मैग्नीट्यूड दोनों की सेम होती है। दोनों के हीटिंग, केमिकल और जो मैग्नेटिक इफेक्ट होते हैं वो सारे के सारे सेम हैं। जस्ट सर्किट में हमारे पास जो करंट की फ़्लो के डायरेक्शन है उसमें फ़र्क है। इसके अलावा हमारे पास जो मैग्नीट्यूड की आउटपुट के हवाले से जो करंट की टाइप हैं वो दो हैं, एक है डीसी करंट और एक है एसी करंट। आपको पता है अगर हमारे पास जो करंट है वो अपनी पोलैरिटी बार बार चेंज कर रही हो तो हम उसे अल्टरनेटिंग करंट बोलते हैं, जिसमें हमें ये जिस तरह आप देख सकते हैं साइनोसाइडल वेव की फॉर्म में आउटपुट मिलती है। और अगर वो अपनी पोलैरिटी चेंज ना कर रही हो तो उसको डीसी करंट बोलते हैं। ये फर्दर दो तरह की होती है, एक को बोलते हैं प्योर डीसी जो कि अपनी मैग्नीट्यूड में बिल्कुल कांस्टेंट होती है, और एक को बोलते हैं पल्स पल्सेटिंग डीसी, जिसमें पल्स की फॉर्म में, मतलब ये इतनी स्मूथ फॉर्म में हमें आउटपुट डीसी की नहीं मिल रही होती। सो, कौन सा जनरेटर आप यूज़ कर रहे हैं वो डिसाइड करेगा आपको किस तरह की करंट जो है वो आउटपुट पे मिलती है।
एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपने याद रखनी है कि हमारे पास करंट के कंटिन्यूस फ़्लो के लिए दो चीज़ों का होना ज़रूरी है। इन दोनों में से अगर एक पॉइंट भी मिसिंग होगा तो हमारे पास करंट फ़्लो नहीं करेगी। पहली चीज़ है कि there must be some kind of potential difference. Voltage का डिफरेंस, पोटेंशियल का डिफरेंस लाजमी होना चाहिए। अगर इसमें चेंज ना आ रहा हो तो हमारे पास जो करंट है वो नहीं फ़्लो कर पाएगी। So there must be potential difference. जिस तरह एक अमूमन सादा सी एग्जांपल है, जिस तरह आपने देखा होगा कि जो परिंदे हैं वो तारों पे बैठने के बावजूद उनको करंट नहीं लगती क्योंकि वो उनके दोनों पाँव एक ही तार पे होते हैं। सो अगर उनका पाँव एक तार के होते हुए दूसरे को अगर टच कर ले तो फिर पोटेंशियल डिफरेंस आएगा और फिर करंट लगेगी। इसी तरह अगर कोई इंसान भी रबर की या प्लास्टिक की चप्पल पहन के या ग्लव्स पहन के किसी लाइव वायर को पकड़ भी ले तो उसको करंट नहीं लगेगी, क्योंकि हमारे पास उस टाइम पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट नहीं होगा। अगर चप्पल के बगैर आप किसी तार को हाथ लगाएंगे तो क्योंकि ज़मीन जो है वो ज़ीरो पोटेंशियल पे है, तो ये और आपने हाथ में जो तार पकड़ी होगी उसका कोई ना कोई पोटेंशियल होगा जिसकी वजह से पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा और चार्जेस जो हैं वो उस तार के हाई पोटेंशियल से ज़मीन के लो पोटेंशियल की तरफ फ़्लो करेंगे, जिसकी वजह से आपको करंट लगेगी फिर। और पोटेंशियल डिफरेंस के अलावा जो दूसरी कंडीशन है जिसका होना ज़रूरी है करंट के फ़्लो के लिए, that is there must be a closed loop और क्लोज सर्किट। हमेशा चार्जेस जो हैं वो क्लोज सर्किट में जो है वो फ़्लो करते हैं। यही वजह है जब हम स्विच को ओपन कर देते हैं तो हमें आउटपुट पे करंट मिलना बंद हो जाती है, तो इसलिए सर्किट का क्लोज होना ज़रूरी है। सो करंट को मेज़र करने की जो बेसिक डिवाइसेस हैं, जो सबसे पुरानी डिवाइस थी that was galvanometer. तो the current flowing through a circuit can be find by attaching it with some devices like galvanometer. Galvanometer एक सेंसिटिव डिवाइस है जो कि फ्यू मिली एम्पेयर की ही करंट को सिर्फ फाइंड आउट कर सकता था। अगर इससे ज़्यादा करंट की वैल्यू होगी तो इसका सर्किट जो है वो शॉर्ट हो जाएगा। इसलिए गैल्वानोमीटर को थोड़ा मॉडिफाई करके हमने एमीटर बनाया। एमीटर कैसे बनाते हैं? एक शंट रेजिस्टेंस को गैल्वानोमीटर के पैरेलल ऐड करके। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, याद रहे। गैल्वानोमीटर के जब पैरेलल हम शंट को अटैच कर देते हैं तो वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? एमीटर में। सो that is why वो थोड़ा एक टीम वर्क के साथ ज़रा ज़्यादा अमाउंट ऑफ करंट जो कि फ्यू एम्पेयर्स तक की होती है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। So ammeter is a modified form of galvanometer which can which can calculate या which can detect the current of few amperes. और दोनों को, चाहे गैल्वानोमीटर हो चाहे एमीटर हो, जब भी आपने करंट मेजरिंग डिवाइस को सर्किट में लगाना है तो आप हमेशा सीरीज़ में उसको लगाएंगे सर्किट के साथ। ये आपने पॉइंट याद रखना है।
So next current in metals अगर हम देखें तो मेटल में हमें पता है फ्री इलेक्ट्रॉन्स बेशुमार होते हैं। सो सच मटेरियल जो कि मेटल्स हैं they can be use as a good conductor, क्योंकि उनमें फ्री इलेक्ट्रॉन की तादाद ज़्यादा होती है तो उनको हम कंडक्टर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी को एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए। अब याद रहे हमारे पास मेटल्स का in the absence of electric field क्या बिहेवियर होता है और in the presence of electric field क्या बिहेवियर होता है। अब क्योंकि जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई नहीं करते तो हमारे पास जितने भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सारे के सारे रैंडम मोशन में होते हैं, और ये रैंडम मोशन जो है इसको थर्मल मोशन भी बोलते हैं, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। जिस हिसाब का टेम्परेचर होगा उस हिसाब से फ्री इलेक्ट्रॉन रैंडम मोशन जो है वो कर रहे होते हैं। और हमें आउटपुट पे करंट इसलिए नहीं मिलती क्योंकि वो एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर रहे होते हैं ड्यू टू कोलिजन्स, क्योंकि सारे रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं। जब हम उनको बैटरी अप्लाई करते हैं तो बेसिकली उनको एक ड्रिफ्ट वेलोसिटी मिलती है और सारे के सारे जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक डायरेक्शन में लाइन अप होके मूव करना शुरू करते हैं। सो याद रहे बैटरी मेटल्स को चार्ज प्रोवाइड नहीं करती बल्कि सिर्फ एक पुश प्रोवाइड करती है, जिसकी वजह से एक ख़ास डायरेक्शन में अलाइन अप होके सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो हैं वो मूव करना शुरू करते हैं। और ये drift velocity ten power minus three metre per second होती है, जिसकी वजह से फिर हमें आउटपुट पे करंट मिलना शुरू हो जाती है। सो मेटल में जैसे कि हमने देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फ्री इलेक्ट्रॉन्स एक खास डायरेक्शन में मूव करते हैं तो हमें करंट मिलती है। सो मेटल में जो चार्ज कैरियर हैं वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जबकि जो इलेक्ट्रोलाइट लाइट्स होते हैं हमारे पास उनमें हमारे पास आइंस चार्ज कैरियर्स के तौर पे केटाइंस और एनाइंस, पॉजिटिव और नेगेटिव आइंस के फ्लो की वजह से हमें आउटपुट पे करंट मिलती है। जबकि सेमीकंडक्टर्स में हमारे पास दो तरह के चार्ज कैरियर्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स और होल्स। इसके अलावा जो हमारे पास सोर्स ऑफ करंट हैं वो सेल्स की फॉर्म में, थर्मोकपल्स की फॉर्म में, विंड मिल्स की फॉर्म में, जनरेटर की फॉर्म में, सोलर सेल्स और डैम्स की फॉर्म में हम इनको सोर्स ऑफ करंट यूज़ करते हैं, जिसमें ये किसी भी फॉर्म ऑफ एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं और जिसे हम आउटपुट में अपना काम लेते हैं। इसके अलावा जैसे हमने मेटल्स में बात की ड्रिफ्ट वेलोसिटी की, तो हमारे पास जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फार्मूला है, वैल्यू इसकी है ten power minus three metre per second और वैल्यू इसकी है I over N A E. I से मुराद करंट है, एन से मुराद नंबर ऑफ चार्जेस हैं, ए से मुराद area of cross sectional area है कंडक्टर का, और ई से मुराद एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज है। ये आपने वैल्यू ज़ुबानी याद रखनी है। और अगर हम आई की जगह we over are put करें OHM's law के मुताबिक तो ये फार्मूला बन जाएगा, और अगर आर की जगह इसकी वैल्यू पुट करें तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन आ जाएगा। तो ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी के सारे के सारे एक्सप्रेशन आपने याद रखने हैं और इनसे आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है उसका करंट और वोल्टेज के साथ आपस में डायरेक्ट रिलेशन है।
तो बैटरी की वोल्टेज जितना ज़्यादा होगा ड्रिफ्ट वेलोसिटी उतनी ज़्यादा होगी। ड्रिफ्ट वेलोसिटी जितनी ज़्यादा होगी वो उतनी तेज़ी से फ़्लो करेंगे और उतनी ज़्यादा करंट आउटपुट पे हमें देंगे। जबकि आप देख सकते हैं कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी का रेजिस्टेंस के साथ, रेजिस्टिविटी के साथ, लेंथ के साथ और टेम्परेचर के साथ इसका इन्वर्स रिलेशन होता है। क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा करेंगे तो कोलिजन बढ़ेंगे, जिसकी वजह से रेजिस्टेंस बढ़ेगी। रेजिस्टेंस बढ़ेगी तो हमारे पास जो ड्रिफ्ट है वेलोसिटी वो कम से कम होती जाएगी। नेक्स्ट एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा ओहम्स लॉ, जिसमें हम जानते हैं कि दो तरह के एक्सप्रेशन हम ओहम्स लॉ के ले सकते हैं। एक तो सिंपल जो आप पढ़ते आए हैं that is V is directly proportional to I. Proportional को ख़त्म करें तो हमारे पास ये आर आता है कांस्टेंट। इसका जब आप ग्राफ बनाएंगे तो अगर वाई पे आप वी ले रहे हैं और एक्स पे आप करंट ले रहे हैं तो इसकी स्लोप फिर आपको आर की वैल्यू देगी, क्योंकि स्लोप होती है, स्लोप किसके इक्वल होती है, वाई ओवर एक्स। तो वाई में वी है और एक्स में आई है, तो we over आई जो है वो आपको आर देगा। जबकि इसका दूसरा जो एक्सप्रेशन है जो आपने याद रखना है और जहन में रखना है कि ग्राफ अगर आई और वी के दरमियान बना हुआ है, मतलब I is directly proportional to V, तो वाई के अलोंग आपने आई लिया हुआ है और एक्स के अलोंग आपने वी लिया हुआ है, तो इस केस में जो आपकी स्लोप होगी वाई ओवर एक्स, मतलब कि आई ओवर we, वो आपको फिर देगी वन ओवर are, जिसको आप कंडक्टेंस बोलते हैं। ठीक है, वन ओवर are, ये स्लोप आपको वन ओवर are देगी, ये आपको आर देगा। और वन ओवर are मतलब रेजिस्टेंस का जो अपोजिट होता है वो कंडक्टेंस होता है, क्योंकि रेजिस्टेंस जो होती है वो होती है opposing force in the flow of charge, और कंडक्टेंस क्या होती है जो कि हमारे पास प्रॉपर्टी होती है किसी मटेरियल की जिसमें वो कंडक्टर्स को फ्लो करने में सपोर्ट करता है। तो ये दो ग्राफ आपने याद रखने हैं। जिस तरह से अगर कोई आपको दो ग्राफ इस तरह के आते हैं, अगर we over we और आई के दरमियान है तो स्लोप are होगी, आई और वी के दरमियान है तो स्लोप कंडक्टेंस होगी। और जितना ज़्यादा एंगल होगा स्लोप जितनी ज़्यादा होगी और that's mean कि उसकी वैल्यू भी उतनी ज़्यादा है। अगर आप देखें तो are to और आर वन में क्योंकि आर वन का एंगल ज़्यादा है तो ये स्लोप ज़्यादा है, that's mean इस केस में हमारे पास जो आर वन है उसकी वैल्यू are to से ज़्यादा है। अगेन अगर हमारे पास दो वायर्स के लिए अगर हमने ग्राफ बनाया है आई और वी के दरमियान, तो इसकी स्लोप आपको वन ओवर are मतलब कि कंडक्टेंस देगी, और इनमें भी जिसका एंगल ज़्यादा होगा उसकी कंडक्टेंस ज़्यादा है, जो कि इस केस में जी वन है। सो रेजिस्टेंस का यूनिट बेटे ओहम है और हमारे पास जो कंडक्टेंस है उसका जो यूनिट है वो पर ओहम है। सो ओहम की वैल्यू आप इस तरह से निकाल सकते हैं कि हमारे पास जो वी ओवर आर है that is equal to ohm. So next Ohm law से हमारे पास दो तरह के सर्किट बन गए। uh, हमारे पास कुछ इस तरह के सर्किट्स होते हैं जो कि ओम लॉ को ओबे करते हैं, मतलब उनमें हमारे पास जो रेजिस्टेंस है, जो कौन जो कंडक्टेंस है वो कांस्टेंट रहती है। तो ऐसे सर्किट जो कि ओम लॉ को ओबे करते हैं उनको हम बोलते हैं ओहमिक सर्किट, और जो नहीं ओबे करते हैं उनको बोलते हैं non ohmic circuit. So ohmic circuit की एग्जांपल में मेटल्स आते हैं। अगर लो टेम्परेचर पे जो मेटल्स हैं they behave as a ohmic circuit, जिनमें कंडक्टेंस और उनकी जो रेजिस्टेंस है वो क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है। अगेन यहाँ पे मैंने आई और वी के दरमियान ग्राफ बनाया तो ये स्लोप वन ओवर are होगा, मतलब कंडक्टेंस। अगर कंडक्टेंस कांस्टेंट है तो रेजिस्टेंस भी कांस्टेंट होगी और हमेशा हमारे पास इसका ग्राफ स्ट्रेट लाइन आएगा। जबकि नॉन ओहमिक सर्किट में क्योंकि ओहम लॉ ओबे नहीं रहता, मतलब उनमें जो रेजिस्टेंस है, जो कंडक्टेंस है वो कांस्टेंट नहीं रहती। सो, ये ऐसे मटेरियल्स में हमारे पास सेमी कंडक्टर्स आ जाएंगे, डायोड्स आ जाएंगे और इंसुलेटर्स आ जाएंगे, जिनमें हमारे पास ये जो स्ट्रेट लाइन है वो फॉलो नहीं होती बल्कि ये बेंड हो जाती है। सो, जब आप डायोड या सेमी कंडक्टर के लिए भी ग्राफ बनाते हैं तो आप देख सकते हैं दोनों एंड पे हमारे पास ये स्ट्रेट पाथ को फॉलो नहीं करते। सो, इसी तरह रजिस्टिविटी हमारे पास प्रॉपर्टी है किसी भी मटेरियल की, जो एक मीटर क्यूब वायर की जो रेजिस्टेंस होती है उसको हम रजिस्टिविटी बोलते हैं। और रेजिस्टेंस क्योंकि हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है लेंथ ऑफ वायर के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है एरिया वायर के। याद रहे कि हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो चार चीज़ों पे टोटल डिपेंड करती है। एक है length of wire, length of wire जितनी ज़्यादा होगी रेजिस्टेंस उतनी ज़्यादा होगी, लेंथ ऑफ वायर जितनी कम होगी रेजिस्टेंस उतनी कम होगी। और एरिया के साथ इसका इन्वर्स रिलेशन है, जो जो आप वायर का एरिया बढ़ाएंगे इसकी रेजिस्टेंस कम होती जाएगी एंड वाइस वर्सा। सो जब इसके अलावा हमारे पास जो रेजिस्टेंस की जो dependence है वो नेचर ऑफ मटेरियल पे भी होती है कि हमने वो जो वायर यूज़ किया वो किस मटेरियल की है, और टेम्परेचर पे भी होती है। ठीक है, हमारे पास किसी भी मटेरियल का जो टेम्परेचर है, वायर का टेम्परेचर है, रेजिस्टेंस उस पर भी डिपेंड करती है। और इसके दो तरह के dependence है। अगर तो टेम्परेचर का रेजिस्टेंस पे डायरेक्ट इफेक्ट होता है कंडक्टर्स के लिए, जबकि सेमीकंडक्टर के लिए टेम्परेचर का रेजिस्टेंस के साथ इन्वर्स रिलेशन होता है। सो ये चार चीज़ें हैं जिनमें हमारे पास रेजिस्टेंस जो है वो डिपेंड कर रही होती है। सो अगर आप इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन करें तो हमारे पास यहाँ से ये रजिस्टिविटी की वैल्यू आती है, resistivity is equal to R A over L, और इसका यूनिट यहाँ से हमारे पास आ जाएगा ओहम मीटर। ठीक है, सो अगर तो आप लेंथ को डबल करें तो रेजिस्टेंस डबल होती है, लेंथ को हाफ करें तो रेजिस्टेंस हाफ होती है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपने याद रखनी है, बाज़ औक़ात एम सी क्यूज़ में आपको पूछा जाएगा कि हम लेंथ वही यूज़ कर रहे हैं वायर की, लेकिन उसे अगर कंप्रेस करें या स्ट्रेच करें फिर क्या इफ़ेक्ट होगा। तो यहाँ पे आपने ये याद रखना है कि अगर तो आप किसी वायर को कंप्रेस कर रहे हैं ना, कंप्रेस करने से हमारे पास जो उसका बाद वाला एरिया है वो पहले वाले के एरिया के कितना गुना हुआ है, ठीक है, क्योंकि जब आप किसी को कंप्रेस करते हैं, दबाते हैं, तो उसका एरिया फैल जाता है। तो वो आपने देखना है दो गुना उसने एरिया कम, कंप्रेस करने के बाद एरिया उसका दो गुना हुआ है, तीन गुना हुआ है, जितना भी हुआ है। तो उसमें फिर आपने ये देखना है कि वैसे तो रेजिस्टेंस का एरिया वायर के साथ इन्वर्स रिलेशन है, लेकिन इस केस में जब आप उसे कंप्रेस कर रहे हैं तो सिर्फ इन्वर्स केस नहीं है बल्कि इन्वर्स का स्केयर होगा। फॉर एग्जांपल अगर आपने एरिया को कंप्रेस करके दो गुना बढ़ा दिया है तो अब यहाँ पे एन की जगह टू की वैल्यू लगेगी और टू का स्केयर होता है फोर, तो हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो फोर टाइम कम हो जाएगी। इसी तरह अगर आप कंप्रेस करके एरिया को तीन गुना बढ़ा देते हैं तो फिर थ्री का स्केयर नाइन आ जाएगा, नाइन टाइम उसकी रेजिस्टेंस जो है वो बढ़ जाएगी। इसी तरह <clears throat> अगर वो लेंथ की बात करें, वायर के रेडियस मतलब कि लेंथ की बात करें, तो हमारे पास जो लेंथ को बढ़ाने से, कंप्रेस करने से अगर उसने उसकी लेंथ चेंज की है, उसका कंप्रेस करने से उसने उसकी लेंथ चेंज की है, तो इस केस में क्योंकि आपको पता है एरिया जो होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है, तो रेडियस का अगर जब वो हवाला आपको देगा तो आपने ये वाली वैल्यू यूज़ करनी है कि रेजिस्टेंस उसकी जितने टाइम जो उसकी रेडियस है वो कम या ज़्यादा हुआ है, उसकी फोर पावर के हिसाब से रेजिस्टेंस जो है वो कम या ज़्यादा होगी। अगर हमारे पास जो उसका रेडियस है वो बढ़ रहा है तो फिर उसकी रेजिस्टेंस जो है वो उसकी फोर पावर के हिसाब से जो है वो चेंज होगी। इसी तरह जब आप किसी वायर को स्ट्रेच करेंगे, खींचेंगे, लेंथ वही है जो ऑलरेडी है, उसमें कोई आपने इजाफा वगैरह नहीं किया, लेकिन आपने वायर को स्ट्रेच किया और स्ट्रेच करने से उसका एरिया और उसका रेडियस जो है वो वेरी कर रहा है। तो इस केस में हमारे पास स्ट्रेच करने से क्योंकि कोई भी चीज़ पतली होती जाती है, मतलब उसका एरिया कम होता जाता है, तो अगर आप स्ट्रेच कर रहे हैं दो गुना, तीन गुना, चार गुना, तो हमारे पास जो बाद वाली जो उसकी रेजिस्टेंस होगी वो बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ जाएगी? अगर एरिया की बात है तो एन स्क्वायर बढ़ जाएगी। एन से मुराद है कितने टाइम आपने उसको स्ट्रेच किया है। Let's suppose एक रबर बैंड था, उसकी पहली जो लेंथ थी वो वन मीटर थी, लेकिन अभी आपने उसको खींच के तीन मीटर कर दिया, मतलब दो गुना बढ़ा दिया, तो यहाँ पे एन की जगह टू आएगा और उसका टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा। तो इसी तरह फिर अगर आपको रेडियस की बात करें कि स्ट्रेच करने से रेडियस को फ़र्क पड़ रहा है, तो रेडियस के फ़र्क पड़ने से रेजिस्टेंस को एन इस पावर फोर टाइम फ़र्क पड़ेगा।
सो यहाँ से आपने ये माइंड में रखना है कि सिंपल अगर हमने रेजिस्टेंस जो वायर की पूछ रहा है वो उस वायर की लेंथ को और एरिया को कम या ज़्यादा करने से पूछ रहा है या वो कंप्रेस या स्ट्रेच करने वाले एमसीक्यूज़ आपसे पूछ रहा है, तो इसमें आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है। नेक्स्ट हमारे पास जो कंडक्टेंस है, जैसे मैंने बताया it is the reciprocal of resistance और इसके जो यूनिट होते हैं वो पारो पारोहम मोहो या साइमन भी इसे बोलते हैं, जो कि साइंटिस्ट के नेम पे है। इसके अलावा कंडक्टिविटी जो है वो रजिस्टिविटी के इन्वर्स के इक्वल होती है और इसका सिंबल जो है वो सिग्मा है और इसका यूनिट जो है वो पर ओहम पर मीटर होता है और obviously it is also material dependent. Last पे हमारे पास रेजिस्टेंस के और रजिस्टिविटी के टेम्परेचर के इफ़ेक्ट के लिए ये इक्वेशन आपने याद रखनी है दोनों। और इसके अलावा याद रखना है कि कॉपर और silicon they are best conductors और कॉपर की जो रजिस्टिविटी का जो ग्राफ है ये वाला आपने याद रखना है।